Hello friends, Foundations of R software के कोर्स में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आपने देखा कि जब से हमारा कोर्स ये स्टार्ट हुआ था वहाँ से लेके आज तक हमने आर सॉफ्टवेयर के बहुत सारे जो सिंटैक्स, कमांड्स और आर के बहुत सारे एस्पेक्ट्स होते हैं उनको सीखने की कोशिश करी है। और हमने ये देखा कि आर एक बहुत ही पॉपुलर सॉफ्टवेयर है। तो अब सवाल आता है कि क्यों पॉपुलर है? इसका एक बहुत बड़ा कारण है कि ये हमारे जो भी सांख्यिकी के अंदर ये बहुत आसानी से इस्तेमाल हो जाता है और हम जिस तरह की मॉडलिंग करना चाहते हैं उसके हमारे पास जो भी हमारी एक स्टैटिस्टिकल थ्योरी होती है उसको यहाँ पे प्रोग्राम और फंक्शन के फॉर्म में दे दिया गया है। तो उसी प्रकार से हमारे पास स्टैटिस्टिक्स के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो हमारे आर के अंदर बहुत आसानी से हम उनको किसी डेटा के ऊपर एम्प्लॉय कर सकते हैं। तो अब हम उसी तरीके से अगर हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो अब हम अपने हमारे पास अगर कोई एक न्यूमेरिकल वैल्यूज़ आ रही है, कुछ एक डेटा सेट आ रहा है, तो वो हमारा कहाँ से आएगा? एक स्टैटिस्टिक्स का जो सब्जेक्ट है उसी के अंदर हम उस डेटा को हैंडल करने की कोशिश करते हैं। और जब भी हमारे पास डेटा आता है तो उसको हैंडल करने के दो तरीके होते हैं। एक एनालिटिकल, अर्थात आप किसी फॉर्मूले के द्वारा आप उसकी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को एनालाइज कर दिए, और दूसरा होता है ग्राफिकल। तो ग्राफिकल में आप उसी डेटा को आप फिर से दिखाने की कोशिश करते हो एक ग्राफिकल फॉर्मेट में, ग्राफ्स के द्वारा। अब सवाल ये आता है कि ग्राफ्स में आप जो कुछ भी दिखाने की कोशिश कर रहे हो वह कोई ना कोई Statistical Function का एक आउटकम होता है और उसी आउटकम को हम एक एनालिटिक्स के तरीके से, एक फॉर्मूले के तरीके से, एक नंबर के तरीके से और साथ में हमें ग्राफ्स के द्वारा समझने की कोशिश करते हैं। तो हमारा जो बेसिक ऑब्जेक्टिव है कि हम आपको भिन्न-भिन्न तरीके के ग्राफ्स के बारे में बताना चाहते हैं, लेकिन उसके पहले ये इम्पोर्टेंट है कि ग्राफ्स जिन वैल्यूज़ को इंडिकेट करता है वो वैल्यूज़ हमारी हैं क्या, और ग्राफ्स को बनाने के पहले आपको ये समझना पड़ेगा कि हम किस वैल्यू का ग्राफ बना रहे हैं। और इसको समझने के लिए हमको स्टैटिस्टिक्स के कुछ बहुत ही बहुत ही हमारे एलिमेंट्री कॉन्सेप्ट्स होते हैं उसको समझना आवश्यक है। ये एलिमेंट्री कॉन्सेप्ट्स मुझे पूरा भरोसा है कि आप अपने जो भी एलिमेंट्री क्लासेस में ही कर चुके होंगे, शायद class six, seventh, eighth, nine, tenth में आप उसको पढ़ चुके हैं। तो आपको ये बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि मैं यहाँ पर स्टैटिस्टिक्स की बात करने जा रहा हूँ। मैं यहाँ पे सिंपली खाली जैसे आपने फ्रीक्वेंसी टेबल की बात करी हुई है कि अगर हमारी कोई वैल्यूज़ आती हैं उसको हम किसी फ्रीक्वेंसी टेबल में किस प्रकार से दिखाते हैं। उसके बाद हम जब भी ग्राफ्स की बात भी करेंगे तो हम, हम उन्हीं ग्राफिक्स की बात करेंगे जो आपको आते हैं, like as histogram, pie diagram, bar chart इत्यादि।
मेरा ऑब्जेक्टिव यहाँ पर ये है, क्योंकि ये कुछ टॉपिक ऐसे हैं जो आपको पहले से आते हैं, तो आपको अगर मैं ये दिखाऊं कि जो आपको पहले से आता था उसी चीज़ को हम अपने आर सॉफ्टवेयर में कैसे कर रहे हैं, मुझे उम्मीद है कि आपको वो ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। तो ये कार्य हम आज से आगे आने वाले कई अपने लेक्चर्स में करना चाहते हैं। इसके लिए हम आज आपको यहाँ पे स्टैटिस्टिक्स से संबंधित जो बहुत ही एलिमेंट्री कॉन्सेप्ट है हम उनको उसके बारे में बताना चाहेंगे, जिसका हम इस्तेमाल आगे करने वाले हैं। तो चलिए हम इस लेक्चर को आरंभ करते हैं और ये छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स को समझने की कोशिश करते हैं। ओके, देखिए, जब भी हमारे पास कभी एक कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ या डेटा सेट आता है, राइट, डेटा सेट क्या होता है, कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ ही तो होती हैं, उसके अंदर हम अपनी स्टैटिस्टिक्स को लगाना चाहते हैं। और सबसे पहले हम अपने एक डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स का टॉपिक होता है उसको हम सबसे पहले लगाना चाहते हैं, क्योंकि वो मुझको सर्वप्रथम उसमें से जो भी इंफॉर्मेशन को बाहर निकाल करके देता है। और जब भी हम अपने इस डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स की बात करते हैं तो उसमें हमारे पास कई सारे एस्पेक्ट होते हैं जिनके बारे में हम आ, उस डेटा के अंदर छुपी हुई इंफॉर्मेशन को हम बाहर निकालना चाहते हैं। उसमें से हमारा उस डेटा की सेंट्रल टेंडेंसी, वेरिएबिलिटी, उस डेटा का किस तरीके का स्ट्रक्चर है, किस तरीके का शेप है, अगर हमारे पास एक से ज़्यादा वेरिएबल्स हैं तो उनके बीच में हमारा किस प्रकार का संबंध है, इत्यादि को हम निकालने की कोशिश करते हैं। और इसको निकालने के लिए हमारे पास कुछ ग्राफिकल तरीके भी होते हैं और हमारे पास साथ में कुछ एनालिटिकल टूल्स भी होते हैं, राइट। तो इन चीज़ों को किस प्रकार से किया जाए, हाँ, हम इसमें से हम इनके बारे में यहाँ पे बात नहीं करने वाले हैं, लेकिन हम आपको यहाँ पे कुछ जो हमारे बेसिक एलिमेंट्री कॉन्सेप्ट्स हैं जिनको हम ग्राफिक्स में यूज़ करना चाहते हैं उसके बारे में हम आपको बताना चाहेंगे। ये सब बातें आपको पहले से आती हैं, हम यहाँ पे खाली उनका क्विक रिवीजन कर रहे हैं और साथ में ये कर रहे हैं कि हम इनको आर सॉफ्टवेयर में किस प्रकार से, से हम इनको ऑब्टेन करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम अपने दो कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। पहला है हमारा एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी और दूसरा हमारा है रिलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए हम आपको एक छोटा सा उदाहरण यहाँ पे लेते हैं। तो अब अगर मान लीजिए कि हमने 10 इंसानों का एक डेटा सेट लिया और उसमें से मैंने उनको मेल और फीमेल की कैटेगरी से मैंने उनको दो कैटेगरीज में बांट दिया। तो मैंने मैंने देखा कि जो आपका पहला इंसान आया वो था मेल, दूसरा फीमेल, उसके बाद में मेल, फिर फीमेल इत्यादि करके। तो आपने देखा कि यहाँ पे आपकी दो कैटेगरीज हो गई, राइट। एक एक आपकी हो गई मेल, एक आपकी हो गई फीमेल। तो ये जो मेल और फीमेल की कैटेगरी है इनको हम इन जनरल दिखा सकते हैं जैसे ए वन और ए टू। तो हम ए वन और ए टू के द्वारा हम इस मेल और फीमेल की दो कैटेगरीज हैं उसको हम दिखा देते हैं। अब आप अगर देखने की कोशिश करिए तो यहाँ पे कितने आपके हैं मेल और कितने फीमेल। मेल कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात। तो मेल कितने हैं आपके सात और फीमेल कितने हैं एक दो और तीन, अर्थात तीन।
तो अब आप ये कह सकते हैं कि ये जो सेवन है ये क्या है, ये हमारा है कैटेगरी ए वन में कितने ऑब्जर्वेशंस हैं, अर्थात हम कह सकते हैं कि कैटेगरी ए वन में हमारे पास सात मेल हैं। तो इसको हम इंडिकेट करते हैं जैसे N one equal to seven और उसी प्रकार से जैसे हमने लिया तीन, तो ये तीन क्या है, ये हमारे ए टू कैटेगरी में कितने एलिमेंट्स हैं, कितनी वैल्यूज़ हैं, तो इसको हम इंडिकेट करते हैं N two equal to three, right. तो ये जो हमारी N one equal to seven और N two equal to three आई है, इसी को हम बोलते हैं ये हमारे क्लास ए वन और ए टू की एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी है। अर्थात जो पहला क्लास है ए वन जिसके अंदर हमारे पास मेल इंसान है, उनकी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी है सात, और जो दूसरी कैटेगरी में हमारी जो एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी कितनी है तीन। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट होता है एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी का, राइट। अब इसी कॉन्सेप्ट को अगर हम आगे बढ़ाते हैं और इसी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी को अगर हम प्रपोर्शन या परसेंटेज के फॉर्म में अगर निकालना चाहते हैं तो हमको यहाँ पे रिलेटिव फ्रीक्वेंसी मिल जाती है। तो जैसे कि अगर हमको अपनी क्लास ए वन की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को निकालना है तो हमारे पास हम इसको ऐसे निकाल सकते हैं N one upon N one plus N two. तो ये कितना हो, हो जाएगा, एन वन की वैल्यू है सेवन और N one plus N two क्या है, टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन वो कितना है ज़ीरो पॉइंट सेवन और इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी सेवेंटी परसेंट। और उसी प्रकार से जो आपकी जो भी दूसरी कैटेगरी है उसकी रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी है एफ टू, ये कितनी है N two upon N one plus N two अर्थात three upon ten zero point three, और इसको हम कह सकते हैं कि ये हमारा थर्टी परसेंट है। तो हम ये कह सकते हैं कि हमारे इस डेटा में जो एफ वन है, जो हमारी पहले क्लास के रिलेटिव फ्रीक्वेंसी है वो है सेवेंटी परसेंट, अर्थात हमारे डेटा में सेवेंटी परसेंट मेल्स हैं। और जो एफ टू कह रही है कि एफ टू की वैल्यू है थर्टी परसेंट, तो हम कह सकते हैं कि हमारी दूसरी कैटेगरी में थर्टी परसेंट फीमेल्स हैं, राइट। तो ये जो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी होती है ये हमको इस अपने किसी कैटेगरी में जो जो वैल्यूज़ हैं उनका प्रोपोर्शन या परसेंटेज के फॉर्म में इंफॉर्मेशन देती है, राइट। अब इसी कार्य को अगर आपको अपने आर सॉफ्टवेयर में करना है तो किस प्रकार से किया जाए, तो इसके लिए हमारे पास कमांड होता है table, T A B L E, और हम पैरेंथेसिस में अपना जो वेरिएबल है जिसके अंदर मैंने अपना डेटा स्टोर करके रखा हुआ उसको लिख देते हैं। तो ये जो कमांड है टेबल वेरिएबल, ये हमारी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी को निकाल करके देता है, अर्थात ये इस वेरिएबल के अंदर जो डेटा है उसकी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी को निकाल देगा। और अगर हम जैसे कहें हमारा डेटा अगर एक वेरिएबल एक्स के अंदर है तो ये हम उसको टेबल एक्स जब हम लिखेंगे टेबल और पैरेंथेसिस में एक्स, तो ये हमको इस एक्स के अंदर डेटा की जो एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी है ये निकाल करके दे देगा। और अगर हम इसी को इसके आउटकम को अगर हम टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस अगर हम डिवाइड कर देंगे, अर्थात हमारे पास कुल कितने ऑब्जर्वेशंस उससे अगर भाग दे देंगे तो हमको रिलेटिव फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, टेबल एक्स, और इसको हम जो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन को निकालने के लिए हमें कमांड होता है length X, L E N G T H, lower case alphabets में, और ब्रैकेट में लिख देते हैं एक्स, पैरेंथेसिस में एक्स। तो इसका मतलब क्या है कि एक्स डेटा वेक्टर में हमारे पास टोटल कितनी वैल्यूज़ हैं ये मुझे मिल जाएगा। तो उससे अगर हम इसको डिवाइड कर देंगे तो मुझे यहाँ पे रिलेटिव Frequencies भी मिल जाएंगी, राइट। तो देखिए हम इसी उदाहरण को ज़रा सा यहाँ पर लगाने की कोशिश करते हैं और आपको दिखाते हैं कि किस प्रकार से कार्य करेगा। तो जैसा मैंने कि ये जो 10 लोगों का डेटा लिया हुआ है, इसको मैंने मेल फीमेल के फॉर्म में लिखा हुआ है। अब समस्या ये है कि जब भी हम कभी मेल और फीमेल के फॉर्मेट में अगर लिखते हैं तो उसके ऊपर हमारा कोई गणित के ऑपरेशन नहीं हो सकते हैं। उसके लिए हमको कुछ न्यूमेरिकल वैल्यूज़ चाहिए ही होंगी, राइट। तो उन न्यूमेरिकल वैल्यूज़ को अगर हम यूज़ करना चाहते हैं तो मुझे अपने इस डेटा को आ, कोई ना कोई एक न्यूमेरिकल वैल्यू के द्वारा दिखाना पड़ेगा। तो मैंने यहाँ पे ये फैसला किया कि हम जो मेल है उसको दिखाएंगे नंबर वन से और जो फीमेल है उसको दिखाएंगे नंबर टू से। तो अब जो हमारा डेटा था मेल फीमेल मेल फीमेल करके, ये हमारा one two one two one one करके कन्वर्ट हो गया। और ये कार्य आप आपने भी पहले भी किया है, अगर आपका फैक्टर कमांड के द्वारा भी आप इस काम को कर सकते हैं। अब आपने देखा कि किसी भी कार्य करने को बहुत से हमारे मेथड्स होते हैं और ये आपकी इच्छा होती है कि आप किस मेथड का इस्तेमाल करके आप उस कार्य को समाप्त करना चाहते हैं। तो अब हमने क्या किया, ये जो हमारा वैल्यूज़ आई हैं one two one two one अपने डेटा वेक्टर में स्टोर कर लिया और उसका नाम दे दिया जेंडर। ये देखिए, देखिए आपका तो जेंडर आपका इस प्रकार से आ गया। अब इस वेरिएबल के ऊपर मैंने अपना कमांड लग, लगा दिया table, T A B L E table, और ब्रैकेट में लिख दिया जेंडर। तो देखिए आपको कुछ इस प्रकार का आउटकम मिल जाएगा। देखिए पहला वैल्यू क्या आ गई, जेंडर। इसने क्या दिया, ये आपको वेरिएबल का नाम दे दिया, वेरिएबल नेम। उसके बाद में इसने देखिए क्या दिया, इसने आपको दे दिया ये वन टू। ये वन टू क्या है, ये इसकी कैटेगरीज हैं जो आपने इंडिकेट करी हैं एक और दो के द्वारा। एक के द्वारा आपने क्या किया है मेल, और दो के द्वारा क्या किया है फीमेल। और उसके बाद में आप अगर देखेंगे जो आपका ये सेवन और थ्री लिया हुआ है, ये क्या है, ये आपकी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी है, राइट। जो हमारी फ्रीक्वेंसी होती है इसको हम हिंदी में कहते हैं बारंबारता। तो अब इस रिजल्ट को आप अगर इंटरप्रेट करने की कोशिश करें तो देखिए क्या हुआ, कैटेगरी वन में कितने लोग हैं सात, और कैटेगरी टू में कितने लोग हैं तीन। तो हम ये कह सकते हैं इस आउटपुट को देख करके कि यहाँ पर हमारे जो टोटल नंबर ऑफ डेटा है उसमें से हमारे पास सात है मेल और तीन है फीमेल। और इसी कार्य को अगर हम रिलेटिव फ्रीक्वेंसी के द्वारा करना चाहते हैं तो हम अपना कमांड में इसको मॉडिफाई कर देंगे टेबल जेंडर, और इसको हम लेंथ के अंदर से लेंथ और ब्रैकेट में पैरेंथेसिस में लिख दें जेंडर, उससे डिवाइड कर देंगे। तो अब देखिए इसका जो आउटकम किस प्रकार से आ जाएगा, ऐसा आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या है, ये जो जेंडर है ये तो इसने आपको वेरिएबल का नाम दे दिया, जो वन और टू है ये तो आपकी कैटेगरीज हो गई, और अब ये जो सेवन ये की जगह और तीन की जगह ये जो पॉइंट सेवन पॉइंट थ्री आ गया है, ये क्या है, ये देखिए सेवन की जगह हो गया सेवन अपॉन टेन और पॉइंट थ्री आपका क्या हो गया, तीन की जगह थ्री अपॉन टेन। तो ये आपकी रिलेटिव Frequencies हो गई, राइट। अब आप अगर देखना चाहें अगर तो आपके लिए समझना बहुत ही आसान काम है। जो कैटेगरी वन की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी कितनी है, 0.7, कैटेगरी टू की रिलेटिव फ्रीक्वेंसी है 0.3, अर्थात आप ये कह सकते हैं कि हमारे इस डेटा में 70% है मेल और 30% है फीमेल, राइट। तो अब चलिए ज़रा सा इसी ऑपरेशन को ज़रा सा हम अपने आप को R software में करके दिखाते हैं। और अभी आपको शायद दिमाग में कुछ ऐसा आए कि ये तो बहुत ही आसान सवाल है और इसको करने के लिए हमको R software की क्या आवश्यकता है, उसको मैं भी एड्रेस करने की कोशिश करूँगा। तो देखिए ये आपका जो डेटा हो गया जेंडर, अब इसमें से आपने लगा दिया टेबल और जेंडर। देखिए क्या उत्तर आ गया, वही उत्तर आ गया। ये आपका वेरिएबल, ये आपकी कैटेगरीज और ये उसकी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी। और उसके बाद में इसी टेबल जेंडर को अगर आपने लेंथ जेंडर से अगर आपने डिवाइड कर दिया तो एक तो कितना आ गया, 0.7 और 0.3, राइट। तो आपने कह दिया ये आपका वेरिएबल, ये इसकी कैटेगरी और ये इसकी रिलेटिव Frequencies आ गई। तो आपने देखा कि इसको ऑपरेट करना बहुत ही आसान काम था। अब मैं आपको एक और उदाहरण लेता हूं और उसके द्वारा इसी आर कमांड को फिर से एग्जीक्यूट करके दिखाऊंगा और जिसके द्वारा मैं आपको ये दिखाने की कोशिश करूंगा कि इस कार्य को करने के लिए आपको R software की क्यों आवश्यकता है। तो चलिए एक हमारे पास ऐसा उदाहरण है जहाँ पे एक रेस्टोरेंट है जो पिज़्ज़ा की होम डिलीवरी करता है और उस रेस्टोरेंट की तीन ब्रांचेज हैं। एक सिटी में, एक सिटी के ईस्ट साइड में है, एक सिटी के वेस्ट साइड में है और एक सिटी के सेंट्रल में है। तो जो इस साइड में जो ब्रांच है इस रेस्टोरेंट की, उसको कोड कर दिया गया है एक से, जो वेस्ट साइड में ब्रांच है उसको कोड कर दिया गया है टू से, और जो सिटी के सेंट्रल में अर्थात मध्य पार्ट में जो दुकान है उसको तीन से कोड कर दिया गया है। अब होता क्या है कि इसमें से एक सेंट्रल जगह पर इनके पास ऑर्डर्स आते हैं और ये देखते हैं कि जहाँ से ऑर्डर आया है वहाँ से जिस जगह पर डिलीवरी करनी है, जो जगह करीब होती है, उस ब्रांच को ये ऑर्डर ट्रांसफ़र कर देते हैं और वहाँ से ऑर्डर कंप्लीट हो जाता है। तो उसी तरह से ये जो हंड्रेड ऑर्डर्स दिए गए हैं उसमें से जो इनकी डायरेक्शंस हैं, अर्थात कि आपकी ब्रांच ईस्ट वाली है, वेस्ट वाली है या सेंट्रल वाली है, उसको डेटा यहाँ पे वन टू थ्री के फॉर्म में लिखा गया, जैसे अपने कहा one one two one one two इत्यादि। तो ये हमारी हंड्रेड वैल्यूज़ हैं। अब देखिए इस डेटा को मैंने यहाँ पे डायरेक्शन के अंदर लिख दिया। अब हमको ज़रा सा इसमें से निकालना है कि इस डेटा में से कौन-कौन सी ब्रांच हमारा कितना कितना फूड डिलीवर कर रही है। अब आप देखिए पहले वाले केस में तो आपके पास मुश्किल से दस वैल्यूज़ थी, तो आपने यहाँ पे उसको आंख से करके बता दिया कि सात और तीन, लेकिन यहाँ तो देखिए हंड्रेड वैल्यूज़ हैं और इसको आपको काउंट करने में समय भी लगेगा और अगर मैनुअली काउंट करेंगे तो उसमें गलती होने के चांसेस भी हैं। और अगर ये तो वैल्यूज़ आपकी लाखों में हो सकती हैं, करोड़ों में हो सकती हैं, मिलियंस में हो सकती हैं, बिलियंस में हो सकती हैं, तो इसको आप मैनुअली तो नहीं कर सकते हैं ना। तो इस सॉफ्टवेयर के द्वारा मैं आपको सिर्फ ये फ्रीक्वेंसी की वैल्यू निकाल करके ये दिखाना चाहता हूँ कि इसको हम कैसे इंटरप्रेट करेंगे, राइट। तो देखिए हमने इसी में अपना इस टेबल डायरेक्शन को यूज़ करने की कोशिश करी, तो देखिए आपको वैल्यू इस प्रकार की मिल गई। ये आपका हो गया वेरिएबल और ये आपकी जो तीन डायरेक्शन है जिनके अपने वेरिएबल के नाम दिए हुए हैं, और या हम अगर कहें कि ये हमारी जो तीन कैटेगरीज हैं उनके जो नाम दिए हुए हैं वन टू थ्री, ये वो दी हुई हैं। और ये देखिए जो नीचे दिया हुआ है अट्ठाईस, फोर्टी थ्री, ट्वेंटी नाइन, ये इसकी क्या है, ये इसकी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी हो गई। तो इस डेटा को आप अगर देखने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो ईस्टर्न साइड में जो ब्रांच है वहाँ से अट्ठाईस से होम डिलीवरीज हुई हैं, जो वेस्ट साइड में ब्रांच है वहाँ से 43 डिलीवरीज हुई हैं और जो सेंट्रल पार्ट में ब्रांच है वहाँ से 29 डिलीवरीज हुई हैं। और उसी प्रकार से अगर आप इसका जो रिलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना चाहेंगे तो ये क्या हो जाएगा, टेबल डायरेक्शन, और इसको आप जो टोटल नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन है जिसको हम L E N G T H और ब्रैकेट में लेकर वेरिएबल का नाम करके निकाल सकते हैं, तो हम कर देंगे table direction divided by length direction, तो आपको ये आउटपुट मिल जाएगा। और आप इसको देख करके कह सकते हैं कि जो भी ईस्टर्न साइड में ब्रांच है उसने 28 परसेंट डिलीवरी करी है, जो वेस्टर्न साइड में ब्रांच है उसने 43 परसेंट डिलीवरी करी है और जो सेंट्रल साइड में ब्रांच है उसने 29 परसेंट डिलीवरी करी है। तो आपने देखा कि इस बड़े डेटा में आपको ये बहुत आसानी से दिखाई पड़ गया। और देखिए ये इसका स्क्रीनशॉट भी है, आप अगर देखना चाहेंगे तो चलिए, लेकिन हम आपको इसको पहले अपने आर सॉफ्टवेयर में करके दिखा देते हैं जिससे कि आपको कॉन्फिडेंस आ जाएगा कि ये चीज़ें कार्य कर रही हैं, राइट। ये आपका डेटा आ गया करेक्शन का। अब हम इसमें से इसका जो एब्सोल्यूट वैल्यू निकालते हैं तो उसके लिए मैंने कर दिया टेबल और ये वेरिएबल का नाम। तो देखिए ये आपका हो गया करेक्शन वेरिएबल, ये आपकी उसकी जो वैल्यूज़ हैं कैटेगरीज की वन टू थ्री, और ये क्या हो गया आपका twenty eight, forty three, twenty nine, इनकी जो एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी है। और इसी में आप अगर मान लीजिए कि आप अपनी अगर रिलेटिव फ्रीक्वेंसी को भी निकालना चाहते हैं तो आप देख लीजिए, आपने लिख दिया, देखिए आपको ये वैल्यूज़ मिल गई।
राइट, तो देखिए आपकी रिलेटिव फ्रीक्वेंसी आ गई, आपकी एब्सोल्यूट फ्रीक्वेंसी गई आ गई और आपने देखा कि इसको निकालना बहुत ही आसान काम था, कोई ये कठिन काम नहीं था। ओके, अब उसके बाद में हम आपको एक और टॉपिक के बारे में बताना चाहेंगे, वो हमारे है पार्टीशन वैल्यूज़ के बारे में। लेकिन पहला सवाल यही आता है कि ये पार्टीशन वैल्यूज़ क्या होती हैं और इसको किस प्रकार से समझा जाए। राइट, ये बहुत ही आसान सा कॉन्सेप्ट होता है और चलिए हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं, उसके द्वारा हम आपको इस कॉन्सेप्ट को समझाने की कोशिश करते हैं और क्यों हमको इस कॉन्सेप्ट की आवश्यकता पड़ती है, और फिर हम इसको आपको आर सॉफ्टवेयर में किस प्रकार से कंप्यूट किया जाता है उसके बारे में बताएंगे। चलिए थोड़ी देर के लिए हम इस पार्टीशन वैल्यूज़ के बारे में, में हम कोई बात नहीं करेंगे। हम एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं और जो हम लोगों ने अपनी ज़िंदगी में प्रायः सुना है, जैसे कि हमारे बोर्ड एग्ज़ाम्स होते हैं, क्लास टेन का बोर्ड होता है, क्लास ट्वेल्व का बोर्ड होता है इत्यादि। कभी-कभी ये सुनने में आता है कि कोई एक बोर्ड है जो हार्ड मार्किंग कर रहा है और कोई ऐसा बोर्ड है जो लूज़ मार्किंग या सॉफ्ट मार्किंग कर रहा है। इसका क्या मतलब होता है? ऑल्दो ऐसा कभी होता नहीं है क्योंकि बोर्ड में तो जो बच्चा, जो कैंडिडेट जो कुछ करके आता है उसी के नंबर्स दिए जाते हैं। लेकिन कभी-कभी हमारे सुनने में आता है कि यह बोर्ड में जो मार्किंग होती है वो कठिन होती है, टफ होती है, स्ट्रिक्ट होती है। अर्थात कि अगर किसी कैंडिडेट ने अगर छोटी सी गलती करी है तो उसके नंबर काट लिए जाते हैं। और कुछ बोर्ड ऐसे होते हैं जहाँ पे कहा जाता है कि ओके, यहाँ की जो मार्किंग सॉफ्ट होती है, लूज़ होती है, अर्थात कि अगर कैंडिडेट ने कोई गलती करी तो उसके नंबर नहीं काटे जाते हैं। राइट, ये क्या होता है क्या नहीं होता है मुझे नहीं पता, लेकिन मैं ये खाली ये कि हाइपोथेटिकल यहाँ पे उदाहरण लेने की कोशिश कर रहा हूँ जिसके द्वारा मैं आपको इन पार्टीशन वैल्यूज़ का जो यूज़ है उसको मैं आपको बताना चाहता हूँ। अब आपने देखा है कि बहुत सारे हमारे एंट्रेंस एग्जामिनेशंस होते हैं, वहाँ पर कंडीशन होती है कि, कि हम इस एग्ज़ाम में जो हमारे टॉप ट्वेंटी परसेंटाइल्स में जो कैंडिडेट्स होंगे उनको लेंगे। अर्थात वो कहते हैं कि आपने जिस बोर्ड से भी अपना इम्तहान दिया है वहाँ पे जिन जिन स्टूडेंट्स ने इम्तहान दिए हैं और उनके नंबर आए हैं, उन नंबरों का जो भी एटीएथ परसेंटाइल होगा, मतलब टॉप ट्वेंटी का मतलब एट परसेंटाइल पर जो भी नंबर होगा, अगर उस कैंडिडेट के मार्क्स उस एटीएथ परसेंटाइल के मार्क्स से ज़्यादा आए हैं तो वह इम्तहान में अपीयर होने के लिए एलिजिबल होगा। तो ये क्यों करते हैं और इसके पीछे क्या कारण होता है, इसको ज़रा से आज हम समझने की कोशिश करते हैं। तो अब अगर मान लीजिए कि अगर हम यहाँ पे एक उदाहरण लेते हैं कि हमारे पास मान लीजिए दो बोर्ड हैं, बोर्ड वन और एक हमारा है मान लीजिए बोर्ड टू, राइट। और मान लीजिए कि ये कहा जाता है कि सपोज़ ये बोर्ड टू है, ये हमारी हार्ड मार्किंग करता है और बोर्ड टू जो हमारा है ये हमारी सॉफ्ट मार्किंग करता है। अब आपको मैंने बता दिया कि हार्ड मार्किंग और सॉफ्ट मार्किंग कुछ नहीं होती है। ये जो इसका मतलब यहाँ पे इतना खाली है कि अगर किसी कैंडिडेट ने कोई मिस्टेक करी है तो उसके नंबर किस प्रकार से काटे जा रहे हैं, उसकी बेसिस पे हम लोग इसको हार्ड और सॉफ्ट डिफाइन करने की कोशिश करते हैं, राइट। एनीवे, चलिए अब हमारी समस्या ये है कि अगर हमारे लिए मान लीजिए कि बोर्ड वन और बोर्ड टू में जो नंबर हैं वो से आउट ऑफ हंड्रेड दिए जाते हैं, तो अब अगर बोर्ड वन हमारा अगर हार्ड है और किसी स्टूडेंट के नंबर आए हैं सपोज़ फोर्टी और बोर्ड टू हमारा है सॉफ्ट, वहाँ पे स्टूडेंट के नंबर आए हैं एटी, तो क्या हम उनको कंपेयर कर सकते हैं? शायद उनको कंपेयर करना ठीक नहीं होगा। तो अब ये समस्या है कि बोर्ड वन और बोर्ड टू के स्टूडेंट्स के नंबर किस प्रकार से कंपेयर करे जाएँ, राइट। तो उसके लिए हमारे पास एक तरीका ये है कि हम ये कर सकते हैं कि हम एक अपना स्केल तैयार करते हैं और इस स्केल में हम जो इस बोर्ड वन में जितने भी स्टूडेंट्स हमारे अपीयर हुए हैं, सपोज़ कि अगर हम कहें बोर्ड वन में हमारे पास 2000 स्टूडेंट्स अपीयर हुए हैं, तो उन 2000 स्टूडेंट्स में जिस स्टूडेंट ने सबसे कम नंबर लिए हैं उसका हम निकाल लें कितना नंबर है मिनिमम मार्क्स, और जिस स्टूडेंट के सबसे ज़्यादा नंबर आए हैं मैक्सिमम मार्क्स उसको हम निकाल लें। तो उसी प्रकार से हम जो हमारा बोर्ड टू है, सपोज़ मान लीजिए कि वहाँ पे 4000 स्टूडेंट्स हमारे अपीयर होते हैं, तो वहाँ भी हम उन 4000 स्टूडेंट्स में से जिस के भी मार्क्स मिनिमम और मैक्सिमम जितने जितने आए हैं हम उसको यहाँ पे लिख लेते हैं। तो देखिए, अगर हम ये एज्यूम करते हैं कि बोर्ड वन हमारी हार्ड मार्किंग करता है, तो हो सकता है कि यहाँ पे जो हमारे मिनिमम मार्क्स आए हों सपोज़ वो थर्टी आए हों और जो मैक्सिमम मार्क्स आए हों वो हमारे सपोज़ सिक्सटी आए हों। और अगर हम बोर्ड टू की बात करते हैं जहाँ पर हम ये एज्यूम कर रहे हैं कि यहाँ पे सॉफ्ट मार्किंग होती है, हो सकता है कि यहाँ पे हमारे पास मिनिमम मार्क्स हमारे पास पचास आए हों और मैक्सिमम मार्क्स हमारे पास यहाँ पे नाइन्टी आए हों, राइट। अब उसके बाद में हम क्या करते हैं कि इस मिनिमम और मैक्सिमम की दूरी को अगर हम मान लीजिए कुछ एक बराबर हिस्सों में बांट लेते हैं, राइट। ये हमारे दो हिस्से भी हो सकते हैं, चार हिस्से भी हो सकते हैं, छः हिस्से भी हो सकते हैं, दस भी हो सकते हैं, सौ भी हो सकते हैं। तो जब हम इस मिनिमम और मैक्सिमम के बीच में जो भी हमारा डेटा है, हम इसको बहुत ही एक आम भाषा में बात कर रहे हैं, उसको अगर हम चार हिस्सों में बांटते हैं तो हम इसको बोलते हैं क्वार्टाइल। और अगर इसको अगर हम हंड्रेड हिस्सों में बांटते हैं, में बांटेंगे तो इसको हम बोलते हैं परसेंटाइल। तो अब अगर मान लीजिए इम्तहान की हमारी कंडीशन ये है कि जिस स्टूडेंट के एटीएथ परसेंटाइल के ऊपर अगर नंबर आएंगे तो वह हमारा एग्ज़ाम में अपीयर हो सकता है। तो अब अगर हम यहाँ पर अपना एटीएथ परसेंटाइल अगर हम बोर्ड वन में निकालेंगे तो देखिए वो यहाँ कहीं आएगा और सपोज़ ये आपकी एटीएथ परसेंटाइल है। हो सकता है कि इसकी वैल्यू आपकी फिफ्टी आ जाए।
और बोर्ड टू में अगर हम ये अपना एटीएथ परसेंटाइल अगर हम निकालने की कोशिश करेंगे तो इसकी वैल्यू हो सकता है कि मान लीजिए कि 80 के आसपास आ जाए। तो इसके बाद अब इसका देखिए मतलब क्या होगा कि अगर हम ये कह रहे हैं कि जो ये कोई भी स्टूडेंट के अगर एटीएथ परसेंटाइल के ऊपर नंबर आते हैं तो वो हमारे इम्तहान में एलिजिबल होगा। अर्थात कि बोर्ड वन में अगर हम बात करें तो किसी भी स्टूडेंट के अगर 50 से अगर ज़्यादा नंबर आते हैं तो वह एलिजिबल होगा। और बोर्ड टू की बात अगर हम करें तो यहाँ पे किसी भी स्टूडेंट के अगर 80 से अगर ज़्यादा नंबर आते हैं तभी वह एलिजिबल होगा। तो अब आपने देखा कि प्रकार से आपने अपनी वैल्यूज़ को पार्टीशन करके एक सही फैसला करने की कोशिश करी और इसके लिए आपने जो हमारे परसेंटाइल कॉन्सेप्ट का यूज़ किया है। उसी तरह से जैसे मैंने पार्टीशनिंग मैंने 100 पार्ट में करी तो उसको बोल दिया परसेंटाइल। उसी तरह से इन जनरल हम इन वैल्यूज़ को बोलते हैं क्वांटाइल्स, राइट। तो ये जो वैल्यूज़ होती हैं ये हमारी जो हमारा डेटा दिया होता है उसकी जो टोटल फ्रीक्वेंसी को एक दिए हुए हिस्सों में डिवाइड करने की कोशिश करती हैं। जब ये चार हिस्सों में डिवाइड करती हैं तो उसको हम बोलते हैं क्वार्टाइल, जब ये दस हिस्सों में डिवाइड करती हैं तो हम बोलते हैं डेसाइल, और जब सौ हिस्सों में डिवाइड करती हैं तो हम उसको बोलते हैं परसेंटाइल। अब सॉफ्टवेयर के साथ में हमारा ये एडवांटेज है कि हम उनको कोई भी हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं, किसी भी हिस्से में किस प्रकार से हम चाहें, राइट। तो आर सॉफ्टवेयर में इन पार्टीशन को निकालने के लिए हमारा फंक्शन होता है quantile, Q U A N T I L E, और ये हमारा जो भी क्वांटाइल फंक्शन है उस डेटा की जो भी गिवन प्रोबेबिलिटीज़ हैं उसके करस्पॉन्डिंग पार्टीशन वैल्यू को कैलकुलेट करता है। अर्थात जो आपकी प्रोबेबिलिटी होती है देखिए वो भी ज़ीरो और वन के बीच में लाई करती है। जो उसकी मिनिमम वैल्यू होती है ज़ीरो और मैक्सिमम वैल्यू होती है वन। उसी तरीके से आ, हम अगर अपने पार्टीशन को अगर हम डिफरेंट डिफरेंट हिस्सों में करना चाहते हैं तो उसको हम अपने प्रोबेबिलिटी के द्वारा भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगर हम कहते हैं कि हमारे हर एक हिस्से की, की जो प्रोबेबिलिटी 25 परसेंट है तो हम इसका मतलब कि हम अपने जो पार्टीशन को 0.25, 0.5 और 0.75 पर करना चाहते हैं। और अगर हम कहें कि हम अपनी प्रोबेबिलिटी को 100 इक्वल पार्ट में डिवाइड करना चाहते हैं तो इसको हम बोल देंगे कि ये हमारा परसेंटाइल हो गया। तो इसको किस प्रकार से इस्तेमाल करते हैं ये मैं आपको उदाहरण के द्वारा समझाने की कोशिश करूंगा। तो इसमें से क्या है कि जो भी हमारी सबसे छोटी वैल्यू है वो हमारी प्रोबेबिलिटी ज़ीरो को करस्पॉन्ड करेगी और जो सबसे बड़ी वैल्यू है वो हमारी प्रोबेबिलिटी वन को करस्पॉन्ड करेगी। तो इसको करने के लिए हम अपना जो भी फंक्शन लिखते हैं क्वांटाइल, और उसके बाद में जो डेटा वेक्टर है जिसका हम ये क्वांटाइल निकालना चाहते हैं उसकी वैल्यूज़ लिख देते हैं। और उसके बाद में अगर आप उसमें पार्टीशन करना चाहते हैं अपनी इच्छा से तो उसमें से हमारा फंक्शन होता है प्रॉप्स। प्रॉप्स हमारा काहे का शॉर्ट फॉर्म है? प्रोबेबिलिटीज़।
राइट। तो इसको हम यहाँ पे कुछ भी दे सकते हैं, कोई भी डेटा वेक्टर दे सकते हैं, कोई भी सीक्वेंस दे सकते हैं, खाली मुझको ये अश्योर करना है कि ये हमारे सही पार्टीशन को इंडिकेट कर रहा है। कैसे कि मैंने यहाँ पे दिया देखिए सीक्वेंस 0 टू 1 0.25। अब आपको पता है कि सीक्वेंस का क्या मतलब होता है। 0 क्या है फ्रॉम, 1 क्या है टू और 0.25 क्या है बाई, अर्थात 0 पर शुरू करो और 0.25 का इंक्रीमेंट करते हुए 1 तक आप जितने भी पार्टीशंस होते हैं आप उसको कर दीजिए, राइट। तो इस प्रकार से हम अपने इस डिफरेंट डिफरेंट पार्टीशन को कंट्रोल कर सकते हैं। लेकिन इसमें कुछ और भी ऑप्शंस होते हैं जिसके लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि आप हेल्प मेन्यू में देख करके उनको सीखने की कोशिश करिए। चलिए अब हम यहाँ पे एक छोटा सा उदाहरण लेते हैं और उस उदाहरण के द्वारा हम आपको इन क्वांटाइल्स के बारे में बताने की कोशिश करते हैं। तो चलिए एक मैंने यहाँ पे एक छोटा सा डेटा सेट लिया जिसमें हमारे पास 15 स्टूडेंट्स के मार्क्स दिए हुए हैं, उनके इम्तहान में कुछ नंबर आए हैं आउट ऑफ 100 और उसको यहाँ पे दिया गया है लाइक 68, 82, 63 एंड सो ऑन। अब और हम उनका अब अब क्वांटाइल फंक्शन इसके ऊपर ऑपरेट करके हम अपने डिफरेंट तरीके के पार्टीशंस निकालना चाहते हैं। तो देखिए सबसे पहले मैंने लिखा quantile marks, Q U A N T I L E, सब कुछ लोअर केस अल्फ़ाबेट्स में और पैरेंथेसिस में लिख दिया मैंने अपना वेरिएबल का नाम। तो देखिए आपको कुछ इस प्रकार का आउटकम मिलेगा। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है ये ज़ीरो परसेंट, फिर लिखा हुआ है ट्वेंटी फाइव, फिर पचास percent, seventy five percent, hundred percent, right. और उसके नीचे देखिए ये वैल्यूज़ लिखी हुई हैं। तो देखिए अब अगर आप अगर ध्यान दीजिए कि ये जो ज़ीरो यहाँ पर लिखा हुआ है ये क्या चीज़ इंडिकेट कर रहा है, ये जो ज़ीरो परसेंट है ये आपका मिनिमम वैल्यू को इंडिकेट कर रहा है। अब जरा सा देखिए इस डेटा में मिनिमम वैल्यू कहाँ पे है, ये देखिए 29। तो देखिए यही 29 यहाँ पर मिनिमम वैल्यू लिखी हुई है, राइट। उसके बाद जब आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो देखिए अगला क्या लिखा हुआ है 25% और उसके आगे वैल्यू लिखी हुई है 46.5%। तो इसका मतलब ये जो वैल्यू हमारी लिखी हुई है ये हमारा फर्स्ट क्वार्टाइल है और उसकी वैल्यू क्या है 46.5। उसके बाद में जब हम आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो देखिए ये हमारा क्या है, ये हमारा 50% लिखा हुआ है, ये हमारा कि ये टोटल फ्रीक्वेंसी को दो बराबर हिस्सों में बांट रहा है, इसको हम मीडियन भी कहते हैं, लेकिन ये हमारा यहाँ पे सेकेंड क्वार्टाइल है। तो ये हमारा क्या है सेकेंड क्वार्टाइल और इसकी देखिए वैल्यू कितनी है 63.0, राइट। उसके बाद हम जब आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो ये देखिए थर्ड पे क्या है, ये लिखा हुआ है 75% और साथ में लिखा है 79.5। तो 79.5 क्या है, ये हमारा थर्ड क्वार्टाइल है। और उसके बाद जब आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो देखिए क्या है आपका यहाँ पे जो जो आपकी फोर्थ वैल्यू क्या है, फोर्थ वैल्यू देखिए आपकी है 100%, ये देखिए। अब जरा सा आप अपने इस डेटा सेट में देखने की कोशिश करिए कि ये 96 कहाँ पर आ रहा है और ये है क्या, ये देखिए ये आपकी क्या है, ये मैक्सिमम वैल्यू तो है। तो ये जो आपका 96 आई है ये आपकी मैक्सिमम वैल्यू है और साथ ही में ये आपका फोर्थ क्वार्टाइल भी है, राइट। तो देखिए यहाँ पे इसने आपको यहाँ पे इस तरीके से पार्टीशन करके वैल्यूज़ दे दी। अब इसी कार्य को करने के लिए आप अगर यहाँ पे अपने प्रॉप्स फंक्शन का यूज़ करना चाहते हैं तो वो आप भी दे दीजिए कि आपने जो यहाँ पे पार्टीशंस करे हैं वो आपने zero, zero point two five, zero point five, zero point seven five और वन पे करें तो देखिए आपको यही उत्तर मिल जाएगा जो आपने ऊपर निकाला है, राइट। तो ये इसका डिफ़ॉल्ट है कि अगर आप प्रॉप्स फंक्शन का यूज़ नहीं करेंगे तो आपको जो क्वांटाइल फंक्शन है ये हरदम आपको क्वार्टाइल्स देगा, राइट। अब इसी में देखिए हम आपको इसी तरह से उदाहरण को आगे दिखाते हैं कि मैं यहाँ पे दो ऑप्शंस लेता हूँ। एक तो मैंने यहाँ पे देखिए यही वाला लिया कि props is equal to zero, zero point two five, zero point five, zero point seven five और वन, और उसके बाद मैं आपको एक और यहाँ पे फंक्शन लेता हूँ और क्वांटाइल फंक्शन जिसमें मैं प्रॉप्स को करता हूँ इस प्रकार से zero, zero point two, zero point four, zero point six, zero point eight और वन। तो देखिए यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे आपके जो पार्टीशन हैं हर एक ट्वेंटी परसेंट के ऊपर हो रहे हैं, राइट। तो देखिए आपका दोनों का आउटकम आप अगर देखने की कोशिश करिए तो देखिए यहाँ पे ये जो आपकी रो है ये दिखा रही है कि कहाँ कहाँ पे पार्टीशंस हुए हैं, zero percent, twenty percent, forty percent, sixty percent, eighty percent और इनकी करस्पॉन्डिंग वैल्यू क्या है। ट्वेंटी परसेंट पे जो क्वांटाइल है उसकी वैल्यू है forty one point eight, forty percent पे जो क्वांटाइल है उसकी वैल्यू है फिफ्टी सेवन पॉइंट एट। इसी प्रकार से आपको सिक्सटी परसेंट पे जो वैल्यू है वो है seventy point eight, eighty percent पे जो वैल्यू है वो आपकी eighty two point eight and so on. अब आप देखिए अगर ये जो वैल्यू आपने इस अपनी डेटा वैल्यू को चार हिस्सों में करके निकाला था और यहाँ पे पांच हिस्सों में करके निकाला है, दोनों देखिए अलग-अलग है, राइट। तो उसी प्रकार से आप अगर यहाँ पे प्रॉप्स में कुछ भी आप ले सकते हैं, आप उसको अपने जो भी आवश्यकता हो आप उसके हिसाब से उसकी हिस्सेदारी कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये वैल्यू आपकी है 25% का जब पार्टीशन हुआ है और जब 20% का पार्टीशन हुआ है तो देखिए इस प्रकार से आई है। तो चलिए हम इस कार्य को ज़रा अपने आर कंसोल में करके आपको दिखाते हैं सो that कि आपके पास कॉन्फिडेंस आ जाना चाहिए, राइट। तो देखिए सबसे पहले तो मैंने ज़रा अपना ये डेटा तैयार कर लिया, मार्क्स इस प्रकार से आ गया। अब मार्क्स में आपने अपना जो भी क्वांटाइल फंक्शन है उसको आपने लगा दिया, तो देखिए ये आपके यहाँ पर क्वांटाइल्स आ गए zero percent, twenty five percent, fifty percent and so on, और जो दूसरी रो में इसकी वैल्यूज़ आ गई, राइट। अब उसके बाद में ज़रा सा मैं आपको देखिए यहाँ पे इसी में क्वांटाइल्स में ज़रा सा ये जो प्रॉप्स फंक्शन का भी इस्तेमाल करके दिखाता हूँ। तो मैंने पहले मैंने इनको पार्टीशन किया है twenty five percent, fifty percent, seventy five percent पे। आप देखेंगे कि ये वाली वैल्यू और ये वाली वैल्यू देखिए आपकी एग्जैक्टली सेम आ गई, अर्थात कि जो डिफ़ॉल्ट हमारा होता है, हमारा डिफ़ॉल्ट में है कि जो भी ये हमको क्वार्टाइल्स देगा। अब इसी में अगर हम 20% पर अगर हम पार्टीशन करते हैं तो देखिए ये वाली वैल्यू हमारी इस प्रकार से आ गई zero, zero point two, zero point four, zero point six इत्यादि करके। तो इस प्रकार से देखिए ये आपको वैल्यू यहाँ पर मिल गई और ये आपकी इनकी क्वांटाइल्स की वैल्यू हो गई। अब इसी में आप अगर चाहें तो आप देखिए, आप, आप इसको यहाँ पे चेंज भी कर सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे दे दिया सीक्वेंस, तो अब हम इसको सीक्वेंस कर रहे हैं फ्रॉम ज़ीरो टू वन और इसको अगर हम पॉइंट वन पे करते हैं तो इसमें से हम इसके दस हिस्से कर रहे हैं, हम अर्थात की क्रिसाइल निकाल रहे हैं। तो देखिए ये इसके हमारे दस हिस्से हो गए, राइट। और इसी प्रकार से हम अगर यहाँ पे परसेंटाइल निकालना चाहते हैं, अर्थात कि हम अपने ज़ीरो से वन के बीच में सौ हिस्से करना चाहते हैं, उसको हम अपने sequence zero comma one comma point zero one से भी दिखा सकते हैं। और जैसे आप देखिए एंटर करेंगे, ये देखिए ये आपको यहाँ पर इसके सौ हिस्से मिल गए, ज़ीरो वन टू परसेंट और अंत में देखिए नाइन्टी नाइन और हंड्रेड परसेंट, राइट। तो इस प्रकार से हम अब इन क्वांटाइल्स को निकालते हैं और अब हम यहाँ पे इस लेक्चर को रोकेंगे। और आपने देखा कि इस लेक्चर में हमने बहुत ही आसान से कॉन्सेप्ट्स लिए हैं जो आप पहले कर चुके हैं। और, और जैसा मैंने पहले कहा था कि हमारा ऑब्जेक्टिव ये यहाँ पे है कि हम इन कॉन्सेप्ट को आगे यूज़ करने वाले हैं और इसके द्वारा हम आपको डिफरेंट ग्राफिक्स भी समझाने वाले हैं। तो जिस प्रकार से आपने यहाँ पर टेबल कमांड की बात करी तो मैंने आपको दिखाया कि जब मैंने छोटा सा एक, एक डेटा सेट लिया तो उसमें आप बहुत आसानी से कर सकते हैं, लेकिन जब आपका डेटा में हज़ारों लाखों करोड़ों वैल्यूज़ होंगी तो आप उसकी फ्रीक्वेंसी कैसे बनाओगे। तो ये हमारे बिल्कुल फर्स्ट हैंड टूल्स होते हैं। जब हमारे हाथ में डेटा आता है तो उसमें से हम इस तरह की फ्रीक्वेंसी टेबल बनाने की कोशिश करते हैं। और उसके बाद में आपने देखा कि जो फ्रीक्वेंसी टेबल है ये हमारी जो कैटेगरीज जो वैल्यूज़ हैं उसके लिए तैयार करी है। और तो अब हम आगे जो अपने ग्राफिक्स भी तैयार करेंगे वो हमारे इन कैटेगरीज वैल्यू की तरह जो वैल्यूज़ होती हैं वैसी होंगी, जिसको हम बोलते हैं डिस्क्रीट वैल्यूज़, और या हमारी कंटिन्यूस भी हो सकती हैं। कंटिन्यूस वैल्यूज़ का मतलब क्या होता है कि जैसे मैंने कहा कि हाइट, अब हाइट आपकी 150 सेंटीमीटर भी हो सकती है, 150.1 भी हो सकती है, 150.12 भी हो सकती है इत्यादि। तो इस प्रकार की जो हमारी न्यूमेरिकल वैल्यूज़ हैं उसके लिए हम अपना, मैंने यहाँ पे आपको क्वांटाइल फंक्शन का इस्तेमाल करके दिखाया है। तो अब आप इन छोटे-छोटे उदाहरणों को कंसीडर करिए और आप अपने उदाहरणों को बनाने की कोशिश करिए और देखिए कि इन छोटे-छोटे ऑप्शंस को यूज़ करके, जो आपके हेल्प मेनू में डिफरेंट और भी ऑप्शंस दिए हुए हैं उनको यूज़ करके आपका आउटपुट किस प्रकार से अलग-अलग हो रहा है। और इन चीज़ों को आप अपने दिमाग में बैठाने की कोशिश करिए, क्योंकि अगले लेक्चर्स में हम इन कॉन्सेप्ट्स का यूज़ करने वाले हैं। तो आप इनकी प्रैक्टिस करिए और हम आपको अगले लेक्चर पे मिलने फिर से आएंगे नए टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए गुड बाय।